मिश्रा और आप सबका स्वागत है इस वीडियो में। UPSSSC PET में ECONOMICS का जो अगला वीडियो हम देखने जा रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज़ का, उसमें हम पढ़ने वाले हैं वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में जो आर्थिक सुधार हुआ था और उसके बाद भारत की अर्थव्यवस्था में किस तरह का परिवर्तन देखने को मिला, ये हमारा एक टॉपिक है और उसी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो पहले कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं, घटनाचक्र किताब की जो महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं उसके बारे में बात करें तो नवरत्न का विचार सार्वजनिक क्षेत्र के चयनित उद्यम से संबंधित है। सार्वजनिक क्षेत्र का चयनित उद्यम का मतलब होता है, आपने पीएसयू का नाम सुना होगा जिसको पब्लिक सेक्टर यूनिट्स कहते हैं। तो पब्लिक सेक्टर यूनिट में वैसे बैंक्स आते हैं जो कि उसमें अलग-अलग तरह के होते हैं, कुछ नवरत्न हैं, कुछ महारत्न हैं, इस तरह की कंपनियां जो हैं भारत में वो हैं, वो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन पब्लिक सेक्टर यूनिट वाली जो होती हैं उनको कहते हैं सार्वजनिक क्षेत्र के चयनित उद्यम। तो नवरत्न कंपनियों का विचार इसी से संबंधित है। अगस्त 2020 तक महारत्न कंपनियों की संख्या जो थी वो 10 थी और नवरत्न कंपनियों की संख्या 14 है। भारत की जो 10 महारत्न कंपनियां हैं उनका नाम आपको याद करना होगा, क्योंकि पूछता है प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी कंपनी है जो नवरत्न कंपनी नहीं है। तो देखिए 10 महारत्न कंपनियों का नाम सबसे पहले हम देखते हैं। Bharat heavy electrical limited, coal India limited, GAIL India limited, उसके बाद से है Indian oil corporation limited, national thermal power corporation यानी कि NTPC, oil and natural gas corporation ONGC, steel authority of India limited SAIL, Bharat petroleum corporation limited BPCL, Hindustan petroleum corporation limited HPCL और पावर ग्रिड कॉरपोरेशन लिमिटेड। ये 10 कंपनियां जो है महारत्न कंपनियों में आती हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे कुछ अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट्स है, जैसे BIFR का विस्तारित रूप क्या है, तो board for industrial and financial reconstruction है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तासी में केंद्र सरकार ने की थी। इस तरह से कुछ चीजें हैं। हथकरघा उद्योग उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग है रोजगार की दृष्टि से यदि बात करें तो। ये रोजगार की दृष्टि से बात हो रही है। दो तरह के प्रश्न हैं। मिलों की संख्या सबसे अधिक किसकी है, तो मिलों की संख्या, कपड़ा मिलों की संख्या सबसे अधिक नहीं है यूपी में, गन्ना मिल, शुगर मिल की संख्या सबसे अधिक है उत्तर प्रदेश में, लेकिन सबसे अधिक लोग रोजगार पाते हैं हथकरघा उद्योग से उत्तर प्रदेश में। ठीक है, इंडियन मिनरल बुक 2019 के अनुसार वर्ष 2019 में विश्व स्तर पर सीमेंट के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है। कोयले के उत्पादन कहाँ कहाँ, देखिए यहाँ पे कोयला का उत्पादन जो है, कोयला भारत में सबसे अधिक यूज किया जाता है ऊर्जा उत्पादन के लिए, सबसे अधिक ऊर्जा का उत्पादन कोयला से करते हैं भारत में। अब देखिए यहाँ पे सीमेंट उत्पादन से संबंधित जगह है कटनी, सूती वस्त्र से है सूरत, सीमेंट उद्योग से है चुर्क और कलपक्कम है ध्रुव रिएक्टर से। ठीक है, इसके अलावा 1956 में एक औद्योगिक नीति का प्रस्ताव रखा गया था जिसमें बात किया गया कि संयुक्त क्षेत्र का विकास किया जाए। संयुक्त क्षेत्र का विकास करने के बारे में कब बात हुई थी, तो 1956 की औद्योगिक नीति में बात हुई थी। हमारे पास देखिए इसमें पढ़ना है आपको उन्नीस सौ इक्यानवे का सुधार, उसके बाद की अर्थव्यवस्था और 2014 के बाद जो विकास हुआ है नई सरकार आने के बाद, उसमें जीएसटी हमारा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो वो सब हम पढ़ेंगे। फिलहाल बात करते हैं भारत में पर्यटन और होटल उद्योग का विकास आईटीडीसी का कार्य है। गोल्डन हैंडशेक का संबंध स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना से है, मतलब आप अपने आप से वॉलंटरी रिटायरमेंट लेना चाहते हैं, किसी नौकरी में हैं और खुद से सेवानिवृत्त होना चाहते हैं, साठ साल बासठ साल की एज के पहले ही आप सेवानिवृत्त होना चाहते हैं, तब ये किया जाता है। प्राकृतिक गैस पर आधारित जो उर्वरक कारखाना है वो हजीरा उर्वरक कारखाना है। आधुनिक सभ्यता के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो लौह इस्पात है। आप याद करिए, अगर आपने इतिहास पढ़ा होगा तो वैदिक काल के बाद उत्तर वैदिक काल से पहले यानी कि 1000 बीसी में लोहे की खोज हो गई थी और उसके बाद से ही मानव सभ्यता का विकास हुआ। तो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है लौह इस्पात की को माना जाता है, आयरन एंड स्टील को आधुनिक सभ्यता के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ माना जाता है। इसके अलावा सार्वजनिक उद्यमों में विनिवेश वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे और बानवे से प्रारंभ हुआ। मतलब जो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स थी, सार्वजनिक उद्यम जो थे, सरकारी चीज़ें थी, उसमें जनता का पैसा लगना या फिर किसी अन्य का निवेश लगना, सॉरी यहाँ पे विनिवेश की बात हो रही है, डी इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है, मैंने गलत बता दिया, डी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे बात हो रही है, विनिवेश की। विनिवेश का मतलब होता है जैसे कोई सरकारी कंपनी है वो अपना शेयर बेचे, जैसे आपने देखा कि एलआईसी में उनचास परसेंट था फिर चौहत्तर परसेंट किया गया, इस तरह से शेयर अगर कोई सरकारी उद्यम वाली कंपनी बेचती है तो उसको हम विनिवेश कहते हैं, डी इन्वेस्टमेंट कहते हैं। तो यहाँ पर विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश ये किससे संबंधित है? ये पोत निर्माण से संबंधित है। झारखंड का मुरी एल्यूमिनियम से संबंधित है। गुड़गांव जिसको अभी गुरुग्राम के नाम से जाना जाता है ये मोटर गाड़ियों के लिए है। उत्तर प्रदेश का पनकी उर्वरक उद्योग के लिए जाना जाता है। कोयम्बटूर सूती वस्त्र के लिए जाना जाता है। राउरकेला लौह इस्पात के लिए जाना जाता है। कपूरथला रेल डिब्बा के लिए जाना जाता है। बरौनी में तेल शोधन कारखाना है। सिंगरौली मध्य प्रदेश में कोयला का उत्पादन बहुत महत्वपूर्ण है। कजराहट चुनार उत्तर प्रदेश में सीमेंट का उत्पादन। कोयली बड़ोदरा गुजरात में तेल शोधन। आनंद गुजरात जो है वो दूध, मैंने आप, अगर आपने अब तक वीडियो नहीं देखा होगा ऑपरेशन फ्लड वाला, देखिएगा व्हाइट रिवॉल्यूशन वाला वीडियो, उसमें अमूल के बारे में बताया गया है। ग्रामीण युवकों की नियोज, निय, नियोजनीयता बढ़ाने के लिए दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना की शुरुआत की गई थी। इसकी, इस योजना की शुरुआत इसलिए की गई ताकि जो गांव के रहने वाले लोग हैं उनके अंदर स्किल्स का डेवलपमेंट हो सके। ब्याज अदायगी और पूर्व प्रदत्त प्रीमियम केंद्र सरकार के व्यय की सबसे बड़ी मद है। मतलब केंद्र सरकार अपना सबसे ज़्यादा पैसा खर्चा, देखिए बजट जब आप पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि सरकार के पास पैसा कहाँ से आता है और पैसा कहाँ जाता है। सरकार का जो सबसे अधिक हिस्सा है पैसे का खर्चा का, वो ब्याज देने में चला जाता है। सरकार ने जो अलग-अलग जगहों से पैसे लिए हैं उसका ब्याज देने में भारत सरकार का सबसे अधिक खर्चा होता है। कितना परसेंट होता है ये बजट वाले वीडियो में मैंने बताया है। बजट वाला वीडियो इस वीडियो के बाद आ जाएगा, पहले ही बनाया गया है, प्लेलिस्ट में ऐड कर दिया जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक मौद्रिक नीति बनाता है, कल के वीडियो में बताया गया था। वित्त आयोग केंद्र एवं राज्यों के मध्य राजस्व एवं वित्तीय संसाधनों का बंटवारा करता है। केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में जो राजस्व है उसका बंटवारा किस तरीके से किया जाएगा, इसका डिसीजन लेने वाली बॉडी जो है वो फाइनेंस कमीशन है, जिसको वित्त आयोग कहा जाता है। आर्थिक समीक्षा जिसको इकोनॉमिक सर्वे कहते हैं, ये भी वित्त मंत्रालय तैयार करती है। आर्थिक सर्वेक्षण है, सॉरी, यहाँ पे आर्थिक समीक्षा की बात की गई है, वित्त मंत्रालय द्वारा तैयार। बजट सरकार की राजकोषीय नीति से संबंधित होता है। राजकोषीय नीति जो होती है सरकार की, वो बजट उससे संबंधित है। भारत में व्यय कर लगाने का सुझाव सबसे पहले किसने दिया था? तो स्वर सर्वप्रथम इन्होंने दिया था कॉल्डोर ने। अब पैन कार्ड की बात करें तो देखिए PAN card P A N, PAN का फुल फॉर्म होता है परमानेंट अकाउंट नंबर। ये आयकर विभाग द्वारा जारी किया गया एक कार्ड होता है जिसपे नाम, जन्मतिथि और पैन नंबर अंकित होता है। पैन कार्ड व्यक्ति के पते पर, पते को नहीं प्रमाणित करता, मतलब एड्रेस प्रूफ के लिए पैन कार्ड नहीं यूज कर किया जा सकता है। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन? तो एन के सिंह, नाम याद रखिएगा, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह। उसके अलावा प्राथमिक घाटे को प्राप्त कैसे किया जाता है? देखिए प्राथमिक घाटा क्या होता है, तो जितना भी राजकोषीय घाटा है, सरकार के राजकोष में जो घाटा हुआ, राजकोषीय घाटा हुआ, उसमें से ब्याज अदायगी को यदि हम घटा दें तो प्राथमिक घाटा निकलेगा। बजटीय घाटा वो होता है कि सरकार की कुल प्राप्तियां जो हैं उसमें से कुल सरकार के व्यय को घटा दिया जाए। सरकार के पास सौ रुपये आया और सरकार ने एक सौ दस रुपये खर्च किया तो कितना हो गया, एक सौ में से एक सौ दस घटाइए माइनस दस, मतलब दस रुपये का बजटीय घाटा हो गया सरकार का। वैसे ही राजस्व घाटा क्या होता है कि जितना सरकार ने राजस्व प्राप्त किया है और राजस्व पर कितना व्यय किया है उसको कहते हैं राजस्व घाटा। हमेशा जो प्राप्त होता है उससे अधिक व्यय होता है, हमेशा घाटा ही होता है। सभी घाटों में राजकोषीय घाटा सर्वाधिक बड़ा होता है। उसके अलावा स्टाम्प शुल्क जो होता है इसका आरोपण केंद्र करता है, लेकिन उसका संग्रह और विनियोजन राज्य करते हैं। सीमा शुल्क के बारे में सुना होगा, और निगम कर, कॉरपोरेशन टैक्स, जो कि बहुत बड़ा हिस्सा होता है भारत के सर, भारत सरकार के आय का, ये संघीय सरकार द्वारा लगाया जाता है और उन्हीं के द्वारा लिया जाता है। मतलब केंद्रीय सरकार ही व्यय, ये सीमा शुल्क और निगम कर लगाएगी और उन्हीं के पास वो पैसा आएगा। बिक्री कर का नाम सुना होगा, ये राज्य सरकारों का अधिकार है। बिक्री कर राज्य सरकारों का अधिकार है, जबकि सीमा शुल्क और निगम कर केंद्र सरकार का अधिकार है। वैसे ही अगर संपत्ति कर या भू राजस्व कर, उपहार कर की बात करें तो ये सब स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट हैं। स्टेट लिस्ट यानी राज्य सूची में जो भी चीज़ें आती हैं उस पर राज्य सरकारों का अधिकार होता है। वैसे ही अगर हम आयकर या संपत्ति और संपदा शुल्क की बात करें तो ये प्रत्यक्ष कर होते हैं। करापात और कराघात एक ही व्यक्ति पर होते हैं, ये याद रखिएगा। और आयकर, संपत्ति कर, ये सब इनकम टैक्स वगैरह जो है ये डायरेक्ट टैक्स में आते हैं। भारत में डायरेक्ट टैक्स भी है और इनडायरेक्ट टैक्स भी है। क्या है इनडायरेक्ट टैक्स अभी डिस्कस करेंगे। बिक्री कर जो है वो किस पर लगता है, तो विक्रेता पर लगता है। कराघात पर अंततः वह क्रेता को अदा करना होता है, अतः यह अप्रत्यक्ष कर है। तो बिक्री कर एक अप्रत्यक्ष कर है। अब देखिए मॉड वैट अथवा संशोधित मूल्य वर्धित कर, जिसको वैट कहते हैं, वैल्यू एडेड टैक्स, इसका संबंध उत्पाद कर से। किसी भी उत्पाद को खरीदते हैं तो जो आप टैक्स देते हैं वैट उस पर लगता है, किसी भी एक ऑब्जेक्ट पर। लेकिन अभी वैट वगैरह को हटा दिया गया, जीएसटी जब से आई है तो वैट वगैरह को हटाया गया है। लगभग कई तरह के, लगभग सत्रह तरह के टैक्स और तेईस तरह के सेस को एक साथ मिलाकर और जीएसटी का निर्माण किया गया। बहुत सारे टैक्सेस को हटा दिया गया जो इनडायरेक्ट टैक्स होते थे। सेवा कर एक प्रत्यक्ष कर है, इसे चलैया समिति के संस्तुति पर उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे के वित्तीय वर्ष के अवधि में लागू किया गया। भारत में सबसे पहले वैट लगाने वाला राज्य कौन था? तो हरियाणा था। भारत में सबसे पहले जीएसटी लागू करने वाला राज्य असम था और भारत में सबसे पहले वैट लागू करने वाला राज्य हरियाणा था 2003 में।
देश के केंद्र शासित प्रदेश, देखिए अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप में बिक्री कर लागू नहीं है। आयकर व्यक्तिगत आय पर लगाया जाता है, आपको पता होगा। उत्तर प्रदेश में बिक्री कर को एक नया नाम दिया गया जिसको व्यापार कर कहा गया। और सीमा शुल्क को क्या कहते हैं? कस्टम ड्यूटी कहते हैं। यह केंद्र सरकार हमेशा लगाएगी, आयात या निर्यात पर लगाया जाएगा। याद रखिएगा, कोई भी चीज़ बाहर से लाए विदेश के देशों से या फिर बाहर भेजें तब कस्टम ड्यूटी लगती है। उत्पाद शुल्क क्या है? देश में उत्पादित यदि कोई वस्तु है उस पर जो टैक्स लगाया जाएगा वो उत्पाद शुल्क होगा। ये एक वस्तु कर है। अब देखिए समझिएगा, सीमा शुल्क का मतलब है बाहर से सामान मंगा रहे हैं तो लगाएंगे, और अगर अपने देश में ही प्रोड्यूस कर रहे हैं तो वहां पे हम लगाएंगे उत्पाद शुल्क। उत्पाद शुल्क को हम एक्साइज ड्यूटी कहते हैं, और जो बाहर से पैसा, बाहर से सामान आ रहा है उस पर टैक्स लगा रहे हैं उसको हम कस्टम ड्यूटी के नाम से जानते हैं। तो ये याद रखिएगा। बिक्री कर को ही सेल्स टैक्स कहते हैं, सीमा शुल्क कस्टम ड्यूटी, सेवा कर को सर्विस टैक्स कहते हैं या प्रत्यक्ष कर है। इसके बारे में तो आपने बात करी, हमने बात कर ही लिया अभी थोड़ी देर पहले। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर है राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम F R B M A 2003, 26 अगस्त 2003 को ये अधिनियमित किया गया और 5 जुलाई 2004 से प्रभावित है। देखिए आप एक चीज़ याद रखिएगा कि बहुत सारी योजनाएं ऐसी हैं सरकार की, वो हमको पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जब हम आर्थिक सुधार पढ़ेंगे या आर्थिक सुधार के बाद की स्थिति पढ़ेंगे तो उसमें योजनाएं आएंगी कि कौन कौन सी योजनाएं आएंगी जिसकी वजह से भारत में आर्थिक सुधार हुआ। तो वो योजनाएँ कब लागू की गई थी, ये डेट आपको याद होना चाहिए और इसी वीडियो से आप याद कर लीजिएगा। ट्रांजैक्शन शुल्क हवाई यात्रा से संबंधित है और सेनवेट जो है ये केंद्रीय उत्पाद शुल्क से संबंधित है। वित्त आयोग के अध्यक्ष समझ लीजिए, प्रथम वित्त आयोग केसी नियोगी और नौवें वित्त आयोग के एन के पी साल्वे, दसवें के के सी पंत, ग्यारहवें के ए एम खुसरो, बारहवें के सी रंगराजन, तेरहवें के विजय केलकर। विजय केलकर समिति याद रखिएगा, इन्हीं के सिफारिश पर जीएसटी लगाया गया था। और इसके अलावा चौदहवें के डॉक्टर why we Reddy और पंद्रहवां जो है जिसके एन के सिंह हैं। भारत में न्यूनतम वैकल्पिक कर मैट, मिनिमम जो टैक्स होता है, न्यूनतम वैकल्पिक कर अल्टरनेटिव टैक्स, इसका समावेश किया गया था उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में। चेलैया समिति जो है इनका संबंध प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष करों के सुधार से है। मनोरंजन कर केंद्र सरकार नहीं लगाती है, ये राज्य सरकार का है। कंपनी कर क्या है? कंपनी की आय पर जो कर लगता है वो कंपनी कर है। बुल और बियर, ये दो वर्ड याद रखिएगा, बुल और बियर जो है शेयर मार्केट में चलते हैं, शेयर मार्केट की टर्मिनोलॉजी है ये। भारतीय रुपए को मार्च उन्नीस सौ चौरानवे से चालू खाते में परिवर्तनीय बनाया गया। मौद्रिक नीति का निर्माण आरबीआई करता है, चार बार बता चुका मैं इस बात को और चार बार इसमें लिखा भी है। सरकार ने बीमा बीमा व्यवसाय के विनियमन के लिए नियमन के लिए इंश्योरेंस नियमन एवं विकास प्राधिकरण insurance regulatory development authority IRDA का गठन किया। और एलआईसी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ छप्पन में हुई। एस्चुरीज वर्ड बीमा से संबंधित है। बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित किया गया, याद रखिएगा इसको।
एकदम याद रखिएगा इसको। भारत में छिपी हुई प्रच्छन्न बेरोजगारी कृषि क्षेत्र में अधिक है। प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब ये होता है ना डिसगस्टेड अनएम्प्लॉयमेंट, इसका मतलब होता है डिसगस्ट अनएम्प्लॉयमेंट। इसका मतलब है कि जैसे एक खेत में मान लीजिए दस लोगों का काम करना है, लेकिन काम आ, काम करने वाले लोग ज़्यादा हो गए, बीस लोग हो गए, पंद्रह लोग हो गए, तो उसी ज़मीन में जो दस लोगों से काम हो सकता था वहाँ पंद्रह लोगों को लगाया गया। तो पाँच लोग जो है ना वो बेरोजगार तो हैं, मगर उनको रोजगार वैसा नहीं मिला, क्योंकि अब भाई दाम कम करना पड़ेगा, उनको सैलरी कम देनी पड़ेगी, वेतन उनका मजदूरी कम हो जाएगा। तो यही किसको कहते हैं प्रच्छन्न बेरोजगारी। और ये चीज़ कहाँ पे है? एग्रीकल्चर क्षेत्र में सबसे अधिक, सबसे अधिक प्रच्छन्न बेरोजगारी कृषि क्षेत्र में ही पाया जाता है। हाँ, इस तरह से बात करें भारतीय निर्माण कार्यक्रम केंद्र सरकार द्वारा 2005 में प्रारंभ किया गया। इसमें क्या किया गया था? तो इसमें ग्रामीण क्षेत्र में विद्युत, सड़क, पेयजल, दूरसंचार, सिंचाई, निर्धन आवासों का निर्माण, ये सब शामिल किया गया। एक रुपए में एक किलोग्राम चावल, ये तमिलनाडु सरकार ने सबसे पहले इस योजना की शुरुआत की। उन्नीस सौ छियानवे में संगम योजना की शुरुआत हुई और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना 25 दिसंबर 2000 से प्रारंभ की गई। इसका कारण, इसका उद्देश्य था ग्राम को शहरों से जोड़कर ग्रामीण गरीबी का उन्मूलन करके सामुदायिक जीवन का विकास करना। इसके अलावा एक स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, ये एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे से शुरू की गई। अब देखिए कुछ योजनाएं हैं, उनका नाम आप याद रखिए। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना 20 मई 2020 हाल फिलहाल में शुरू हुई। स्वनिधि योजना 1 जून 2020, सुपोषित मां अभियान 29 फरवरी 2020, कृषि श्रमिक सामाजिक सुरक्षा योजना 2001 में, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना 1999, रोजगार गारंटी योजना 2006, यही NREGA है। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना 2000 से 2001, सर्व शिक्षा अभियान 2001, सब पढ़ें सब बढ़ें वाला, साक्षर भारत मिशन 2009, OPERATION BLACKBOARD 1987 और राष्ट्रीय साक्षरता मिशन उन्नीस सौ अंठानवे। NREGA जो है ये 2 फरवरी 2006 से शुरू की गई और इसका नाम है राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। बाद में इसका नाम बदल के मनरेगा कर दिया गया। ठीक है, यह योजना न होकर एक कानूनी व्यवस्था थी। मनरेगा 1 अप्रैल 2008 से देश के सभी जिलों में लागू कर दिया गया और 2 अक्टूबर 2009 को राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम NREGA का नाम बदल के मनरेगा कर दिया गया। 2 अक्टूबर 2009 को महात्मा गांधी के नाम पर इसको मनरेगा कर दिया गया था, ये आप याद रखिएगा। भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम का जो प्रारंभ हुआ था वो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को किया गया और कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है ये प्रथम पंचवर्षीय योजना का प्रोग्राम था। और पंचवर्षीय योजना यदि आप पढ़ेंगे, प्रथम पंचवर्षीय योजना प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे तो उसमें इसके बारे में हमने अच्छे से डिस्कस किया हुआ है। भारत में सामुदायिक विकास के निर्माता जो थे वो एस के डे थे। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान हैदराबाद में है। केंद्र सरकार द्वारा आम आदमी बीमा योजना 2 अक्टूबर 2007 से शुरू की गई। उसके बाद राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 12 अप्रैल 2005 से शुरू हुआ और यूआईडी द्वारा आधार नंबर जो है वो 12 अंक का होता है और विशेष पहचान नंबर है।
आधार परियोजना की शुरुआत कब हुई? तो 2010 में महाराष्ट्र के नंदुरबार जिले से शुरू हुआ। नंदुरबार जिले में एक गांव है तेम्भली गांव, वहां से शुरू किया गया था। और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना 19 नवंबर 2007 को शुरू किया गया। ये सब योजनाएं अति महत्वपूर्ण योजनाएं हैं क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद के सुधार में ये योजनाएं आती हैं। फिर 2015 को सतत विकास लक्ष्य की अवधि बढ़ाकर 2030 कर दी गई, 25 से 27 सितंबर। अब सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य एमडीए का स्थान सतत विकास लक्ष्य ने ले लिया है, SDG sustainable development goal. Sarva Shiksha Abhiyan का प्रारंभ 2001 में हुआ। इसके तहत 6 से 14 वर्ष के बच्चों को इसमें शामिल किया गया। और मिड डे मील योजना, मध्याह्न भोजन योजना उत्तर प्रदेश में 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को लागू की गई और भारत में भी उसी दिन लागू की गई। स्कूल चलो अभियान उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरू किया 2000 में। स्वच्छ भारत अभियान 2 अक्टूबर 2014 से शुरू हुआ। विजन 2020 फॉर इंडिया ये एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा लिखी गई है। पूरा मतलब providing of urban amenities to rural areas, इसकी अवधारणा डॉक्टर कलाम ने प्रस्तुत किया था। और भारत में दिव्यांगों के लिए स्थापित पहला विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के चित्रकूट में है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च मनाया जाता है और ये कुछ दिवस है, विश्व उपभोक्ता दिवस, इसके बारे में बात की गई है। एंड्रोडॉगी, ठीक है, एंड्रोगोगी यानी कि प्रौढ़ शिक्षा, एडल्ट एजुकेशन का दूसरा नाम है, प्रौढ़ शिक्षा का इसका नाम दिया गया इसको। तरुण भारत संघ, ये डॉक्टर राजेंद्र सिंह द्वारा स्थापित एक स्वयंसेवी संस्था है। राष्ट्रीय युवा नीति 2003 के स्थान पर राष्ट्रीय युवा नीति 2014 का शुभारंभ किया गया और ये 9 जनवरी 2014 को शुभारंभ इसका किया गया। नालंदा परियोजना क्या है? तो इसका शुभारंभ 4 मार्च 2014 को हुआ और अल्पसंख्यकों के उच्च शिक्षण संस्थान के लिए इस परियोजना को माना जाता है। इसकी शुरुआत जो है वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से की गई थी। बालिका शिशु के लिए धनलक्ष्मी योजना का प्रारंभ केंद्र सरकार ने किया। जनपद प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम उन्नीस सौ चौरानवे में शुरू हुआ। और एनडीसी के बारे में क्या ही कहना, इसके बारे में वीडियो बनाया गया है, देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में। राष्ट्रीय विकास परिषद 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को गठन हुआ और पंचवर्षीय योजनाओं का अनुमोदन करने वाली संस्था यही थी। वित्त आयोग क्या है? तो संवैधानिक निकाय है। प्लानिंग एंड द पुअर लेखक बी एस मिन्हास हैं इसके लेखक। इसके अलावा आप देख सकते हैं कपाट का संबंध किससे है? तो ग्रामीण कल्याण कार्यक्रमों की सहायता और मूल्यांकन से है। आर्थिक नियोजन समवर्ती सूची का विषय, देखिए ये सब डिस्कस किया गया है कपाट वगैरह के बारे में, आप पंचवर्षीय योजना वाला वीडियो देखिए, उसमें डिस्कस किया गया है। अब यहाँ पे देखिए भोजन, काम और उत्पादन का नारा सातवीं पंचवर्षीय योजना में दिया गया। अर्थशास्त्री रैगनर नक्शे की किताब problems of capital formation in underworld in under developed countries किताब का नाम है उनके। जुलाई 2013 में योजना आयोग ने गरीबी के आक-, आकलन जारी किए और इसमें बताया कि सबसे अधिक गरीबी कहाँ है, तो छत्तीसगढ़ में उनतालीस दशमलव नौ तीन प्रतिशत गरीबी है। सबसे अधिक गरीबी प्रतिशतता वाला राज्य है छत्तीसगढ़।
एक अप्रैल 2015 विदेश व्यापार नीति जारी की गई पांच वर्षों के लिए। फेमा समझिए क्या होता है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, ये फेरा के स्थान पर लागू किया गया था और 2002 में पूर्ण रूप से लागू हुआ। निर्यात आयात बैंक, एग्जिम बैंक, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयासी में, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक, और उन्नीस सौ बयासी में ही नाबार्ड की भी स्थापना हुई थी। डिस्कस किया गया है, ये आप उसमें जाके देखिएगा पंचवर्षीय योजना वाले प्लेलिस्ट में। प्लेलिस्ट तो यही है, पंचवर्षीय योजना वाले वीडियो में देखिएगा, ठीक है। इसके अलावा आप आगे बढ़ते हैं तो राष्ट्रीय कृषि एवं आर्थिक नीति अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है, तो ये नई दिल्ली में है। एगमार्क क्या है, तो प्रमाणन चिन्ह है जो भारत में कृषि और खाद्य उत्पादों पर लगाया जाता है। उन्नीस सौ छप्पन में खादी एवं ग्रामीण उद्योग को गठन किया गया, इसका मुख्यालय है मुंबई में। जवाहरलाल नेहरू शहरी नवीकरण मिशन J N N U R M ये दिसंबर दो हज़ार पाँच में शुरू किया गया और इसी का स्थान अमृत योजना ने ले लिया दो हज़ार पंद्रह में। विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को। अब देखिए यहाँ पे कुछ समितियां हैं और कुछ व्यक्ति हैं, जैसे एम एस स्वामीनाथन समिति, यह हरित क्रांति से संबंध है। एल के झा समिति कराधान से संबंधित है। सिटी कुरियन समिति, कुरियन ये अर्थशास्त्री हैं, इनके इनसे संबंधित जो देखिए यहाँ पे व्यक्ति लिखे हैं या समिति लिखी है और इसका संबंध किस व्यक्ति किस क्षेत्र से है ये है। तो स्वामीनाथन समिति या स्वामीनाथन का संबंध है हरित क्रांति से, एल के झा का समिति है कराधान से, सिटी कुरियन का संबंध है अर्थशास्त्र से, मोरारजी देसाई बैंकों पर सामाजिक नियंत्रण इनका क्षेत्र था। उसके बाद से आप देखिए गोईपोरिया समिति, ये बैंकिंग सेवा सुधार में था। आबिद हुसैन समिति लघु उद्योग के सुधार के लिए थे। मीरा सेठ समिति हथकरघा के विकास के लिए था। तारापुर समिति रुपए की पूंजी खाते में परिवर्तनीयता पर था और राजा चेलैया समिति टैक्स रिफॉर्म से संबंधित है, याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा औद्योगिक विकास की दृष्टि से यूपी का जो वेस्ट पार्ट है, मतलब पश्चिमी उत्तर प्रदेश, वो सर्वाधिक विकसित है। Central institute for agriculture engineering Bhopal में स्थित है। मौसम विज्ञान संगठन जिनेवा में है। ये सब तो हमने पहले ही डिस्कस किया है, तो ये बताने का कोई मतलब नहीं है। पैन का प्रारंभ पांच अक्षर होते हैं। पैन के प्रारंभ में पहले पांच अक्षर होते हैं, उसके बाद डिजिट होते हैं। इसमें पी जो है इसका मतलब होता है पर्सनल। प्रधानमंत्री जनधन योजना ये क्या है, तो दुर्घटना बीमा है दस लाख की और जीवन बीमा है तीस हजार रुपए की। सॉरी, यहाँ पे आप देखिएगा एक लाख की दुर्घटना बीमा है और जीवन बीमा जो है वो तीस हजार रुपए की है। वर्ष 2015 में एक योजना प्रारंभ की गई, ज्योति दीनदयाल अंत्योदय ग्रामीण अंत्योदय योजना। ये ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों के कौशल विकास से संबंधित एक योजना है, ठीक है। तो ये कुल मिलाकर चीजें थी जिसको हमने डिस्कस किया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अति महत्वपूर्ण वीडियोस की इस सीरीज में। 20 मिनट का ये वीडियो है और दो पूरा 2014 वाला विकास, 2000 उसके पहले वाला विकास, सारी योजनाएं उन्नीस सौ इक्यानवे के सुधार के बाद की, ये सब इसमें डिस्कस किया गया है। उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हुआ था एक मिनट में वो भी समझ लेते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में lpg reform लाए गए थे और इसके बारे में डिस्कस किया जा चुका है एक पंचवर्षीय योजना वाले वीडियो में। इसमें क्या होता है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। भारत में किया गया वैश्वीकरण और प्राइवेटाइजेशन किया गया भारत में, और जो भारत में लाइसेंसिंग सिस्टम था जो बड़ा टफ था उसको कम कर दिया गया। मतलब अब लाइसेंस लेना भारत में किसी उद्योग के लिए उतना टफ नहीं रह गया। और उस समय सरकार जो थी वो नरसिम्हा राव की सरकार थी और वो प्रधानमंत्री थे और वित्त मंत्री थे मनमोहन सिंह। तो इन लोगों ने किया और उस समय मनमोहन सिंह ने एक सुझाव दिया था रुपए के डीवैल्यूएशन का, मतलब अवमूल्यन का, और वो भी किया गया। और उसके बाद से भारत की स्थिति में सुधार आया, आर्थिक विकास की ओर भारत आगे बढ़ा। उसके बारे में तो खैर हमने देख लिया है, आप पंचवर्षीय योजना वाले प्लेलिस्ट में जाएंगे तो पंचवर्षीय योजना जब आप पढ़ेंगे लाइन से तो उसमें आपको मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए।